2022 के हिमाचल विधानसभा चुनाव में कई बागी ताल ठोंक रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी हो या फिर कांग्रेस हो, बागी दोनों पार्टियों के लिए चुनौती बने हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने अधिकतर बागियों को मना लिया है, लेकिन कई बागी ऐसे हैं जो अभी भी चुनाव के मैदान में डटे हुए हैं। हम बात कर रहे हैं kripal parmar की, जो प्रधानमंत्री के मान मनोबल के बाद भी चुनाव के मैदान में है। क्यों है, क्या उनकी मजबूरी थी, उन्हीं से जानते हैं। kripal parmar जी, आप ये बताइए कि क्या मजबूरी थी कि आपको एक आजाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में आना पड़ा?
मैं पिछले लगभग 40 साल से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहा हूं। विद्यार्थी परिषद में काम किया, युवा मोर्चा में काम किया और 2017 में मुझे फतेहपुर से चुनाव लड़ने का मौका मिला, टिकट मिला और ये बात जो थी वो प्रदेश के बहुत से लोगों को पसंद नहीं आई। और उसके बाद <clears throat> उस चुनाव में कांगड़ा जिला में जितने राइवल खड़े थे सबको बिठा लिया गया, लेकिन मेरे खिलाफ एक राइवल को खड़ा किया और उसको फाइनेंस किया गया। ये बात मैंने चुनाव के, और मैं चुनाव जो था वो बारह सौ चौरासी वोटों से हार गया। ये बात मैंने जैसे जैसे अपने हाईकमांड को बतानी शुरू की, उससे मेरी प्रताड़ना शुरू होती गई। मुझे ये नहीं समझ आया कि मैंने भी अपने जीवन में पहली बार देखा कि राइवल खड़े होते हैं, बागी खड़े होते हैं, लेकिन पार्टी उनको फाइनेंस करे, पार्टी उनको प्रोत्साहित करे, ये मैंने कभी नहीं देखा। और वो मेरा जो शक था वो साबित तब हो गया जब बाद में उसको पार्टी में लाया गया और जब बाई इलेक्शन हुआ जहां के विधायक के देहांत के बाद, तो उसको लाके टिकट दे दिया कि जिस आदमी को मेरे खिलाफ खड़ा किया गया था उसका पोषण किया गया और हमारा उसका पोषण हुआ, हमारा शोषण हुआ और उसको पार्टी ने टिकट देके पिछले चुनाव में खड़ा कर दिया। मैंने उसका कोई विरोध नहीं किया, मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। मुख्यमंत्री जहां पर आए, यहीं इस कमरे में बैठे थे, उन्होंने कहा कि चलो जी जो हो गया आप पार्टी के साथ चलिए। नड्डा जी का फोन आया, मैंने उसको भी स्वीकार किया और मुख्यमंत्री जी मुझे यहां से लेके चौपर में लेके शिमला चले गए और वहां पे बात हुई कि हम आपको पूरा मान सम्मान देंगे, आपको प्रॉपर आपका ध्यान रखेंगे। तो मैंने फिर से पार्टी में सक्रिय हो गया। लेकिन उस चुनाव के परिणाम जो आए बाई इलेक्शन के, यहाँ पे चार चुनाव थे, एक विधान, तीन विधानसभा के और एक लोकसभा का। पार्टी वहां पे बुरी तरह से हारी, हम चार जीरो से आया।
और उसके लिए मुझे लगता था कि हाईकमान जो है, वो केंद्रीय जो नेतृत्व है, वो यहाँ पे कोई परिवर्तन करेगा, लेकिन उनको तो कुछ नहीं हुआ। अगर मंडी की सीट हारे हैं तो उसके लिए अगर जिम्मेवारी तो मुख्यमंत्री की है, उनकी होम कॉन्स्टिट्यूंसी है, लेकिन उनको किसी ने कुछ नहीं कहा। शिमला में हारे हम दो, शिमला पार्लियामेंट में दो सीटें हारे, वहां के प्रभारियों को कोई बात नहीं हुई, लेकिन kripal parmar को अगली कार्य समिति में आने से रोक दिया कि जी आप मीटिंग में नहीं आएंगे। मैंने प्रदेश अध्यक्ष को पूछा कि क्या मैं प्रदेश का उपाध्यक्ष हूं? कहते कि आप हैं लेकिन आएंगे नहीं। मैंने कहा कि आपको प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाने का अधिकार है, लेकिन अगर मैं प्रदेश का पदाधिकारी हूं तो आपको रोकने का अधिकार नहीं है। मैंने अपने पद से रिजाइन किया और फिर बवाल हुआ, फिर बातचीत हुई, लेकिन फिर मैंने पार्टी की बात को माना, लेकिन वो जो जलालत वाला सीन था वो खत्म नहीं हुआ। मैंने प्रदेश के मुख्यमंत्री से, प्रदेश के अध्यक्ष से, प्रदेश के संगठन मंत्री से, और यहां तक कि राष्ट्रीय संगठन मंत्री ने भी मेरी बात सुनी। उन्होंने बड़ा पेशेंटली मैं हेयर किया, मुझे लगभग आधा पौना घंटा बैठ के हमारी बात की। फिर मैं नड्डा जी से मिलने गया, लेकिन सब कुछ करने के बाद कुछ हुआ नहीं। वो जो चक्कर चल रहा था वो चलता रहा। यहाँ पे जब मुझे कुछ नहीं कर पाए तो यहाँ का जो मंडल था उसको भंग कर दिया, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी के जो फॉर्मेट थी उसको भंग कर दिया, और सारा जो यहाँ के कॉन्स्टिट्यूंसी के लोग थे उनको दरकिनार करके जो 2017 में बागी उम्मीदवार के साथ थे उनको बना दिया। वो भी हमारे लिए एक जलालत का विषय था। फिर मैंने प्रधानमंत्री जी को एक ईमेल लिखा। उन्होंने ईमेल पढ़ के जब उनको लगा कि मैटर ऑर्गेनाइजेशनल है तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि आप राष्ट्रीय संगठन राष्ट्रीय संगठन मंत्री जी और आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलो। तभी मेरी वो मुलाकात हुई जिसका मैंने जिक्र पहले किया। लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष के पास गए तो जहाँ वहां पे ज्यादा बातचीत नहीं हुई, उन्होंने किसी और को टाइम दे दिया था, फिर मैं वेटिंग में चला गया। लेकिन मुझे अब ऐसे लगता था कि जैसे अब 2017 में मैं सबसे कम वोटों से हारने वाले एक उम्मीदवार से था और जो इन्होंने ट्रायल किया वो इनका फ्लॉप हो गया, तो इनको मुझे लगता था कि अब ये टिकट मुझे देंगे। मैं काम करता रहा सारा, यहाँ पे जो यहाँ के कॉन्स्टिट्यूंसी का तामझाम था मैं देखता रहा, लेकिन मुझे इनकी नीयत ठीक नहीं लगती थी, जो बात को आंख मिला के बात नहीं करना और बात कोई प्रश्न करना तो उसका ढंग से जवाब नहीं देना। अब मैं भी समझता था, समझता हूं कि मैं पिछले 25 साल से लगातार प्रदेश का पदाधिकारी हूं और शायद मैं ही एक ऐसा एकमात्र व्यक्ति हूं जो 25 साल से पदाधिकारी था पार्टी से निष्कासित होने तक।
मैं उनकी चीजों को समझ रहा था। संगठन महामंत्री जो प्रदेश के हैं, उन्होंने पिछले साल डेढ़ साल से मेरा फोन उठाना बंद कर दिया था, तो फिर मैं किससे बात करता? राष्ट्रीय अध्यक्ष बात नहीं सुन रहे हैं, मुख्यमंत्री बात नहीं कर रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष मैटर नहीं करते हैं, तो फिर मैं क्या करता? और जब मैं लास्ट टाइम मिला तो मैंने नड्डा जी को भी कहा कि मेरे पास कोई चारा नहीं है, अच्छा आप मुझे बताओ कि मुझे क्या करना है, मेरी भूमिका तय करो मुझे क्या है। और सच में मैं इस वक्त चाहता था कि एक रिस्पेक्टेबल एग्जिट मुझे मिल जाए, रिस्पेक्टेबल विदाई मुझे मिल जाए, तो मैं छोड़ के चल जाऊं, क्योंकि मैं अपने आप को इस सारे माहौल में अनफिट महसूस कर रहा था। तो मैंने नड्डा जी कहा कि मुझे एक चुनाव लड़ना है, आप एक चुनाव लड़वा दीजिए। तो उन्होंने कहा हाँ देखेंगे। फिर मैंने जो <clears throat> हाँ एक उपचुनाव से पहले एक मुख्यमंत्री जी ने एक रिपोर्ट तैयार की। मैं संजोग से दिल्ली गया था तो वो रिपोर्ट मैंने पढ़ी, तो मैंने मुख्यमंत्री को पूछा भी ये क्या है, तो कहते जी कि ये एजेंसियों द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट है। तो वो तथ्यों से बहुत दूर थी। तो मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा, मैंने कहा कि ये सर्वे रिपोर्ट है जहां kripal parmar को राजनीतिक रूप से कत्ल करने की साजिश है। तो मुख्यमंत्री कहा कि नहीं नहीं जी, ये तो ऐसे नहीं है, ये है। तो फिर जब मैंने थोड़ा जोर डाला तो वो प्रधानमंत्री जी से और राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने जा रहे थे, तो उन्होंने से मेरे से कमिट किया कि ये रिपोर्ट हम उनको नहीं देंगे। लेकिन जब पांच मिनट बाद वो उनका प्रधानमंत्री जी से मिलने वाला जो वीडियो, अपने जो फोटो वायरल हुआ, तो वो कागज प्रधानमंत्री जी के हाथ में थे। मैंने फिर नड्डा जी को कहा, मैं कहा नड्डा जी ये जो रिपोर्ट है ये बोगस है, ये तथ्यों से बहुत दूर है, इसमें तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है, ये ठीक नहीं है। तो नड्डा जी ने मुझे कहा कि मुझे मेरी जानकारी है, मेरी जानकारी में कृपाल तुम क्यों चिंता करते हो। और मेरा नड्डा जी के साथ लगभग चालीस साल पुराना रिश्ता है। हम क्लासमेट रहे हैं, हम हॉस्टल मेट रहे हैं, हम फ्लोर मेट रहे हैं। हम जब हॉस्टल बंद हो जाता था तो हम एक वक्त का खाना खुद बना के खाते थे। पर
कृपाल जी, ऐसा क्या हो गया, हॉस्टल मेट, रूम मेट और कितने मेट आप रहे, नड्डा जी के साथ ऐसी क्या बात होगी कि ये जो रिश्ते, रिश्ते थे इतनी इतनी
प, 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 पता नहीं जी, मे, मेरा इस प्रश्न पे आके मेरा दिमाग जो है वो सीध हो जाता है। मुझे नहीं, मुझे नहीं पता भी क्या हुआ, लेकिन, लेकिन मुझे इस चीज का जवाब नहीं मिला। और जब मुझे टिकट कटा तो फिर फिर भी मैं कहता हूं कि रात को हमने परिवार के साथ बैठ के मैंने बात की तो परिवार के लोगों ने कहा कि राजनीति छोड़ दो। मैंने कहा कि मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा और उसमें जो मेरे साथ हुआ वो करके मैं राजनीति छोड़ दूंगा, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। लेकिन जिसको टिकट दिया था वन मंत्री को, उसका सुबह फोन आता है मुझे और वो मेरे साथ अभद्र भाषा में बात करता है। तो फिर मैंने उससे बात करते करते ही अपने परिवार के फैसले को पलट के ये फैसला कर लिया कि मुझे अब चुनाव लड़ना है।
तो आपको टिकट भी नहीं दिया और जलील भी किया गया, पार्टी से बाहर का रास्ता भी दिखा दिया गया।
नहीं, वो, वो तो ऐसा ना, वो तो पार्टी का सिस्टम है, पार्टी का संविधान है कि अगर मैं इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ता हूं, अगर कोई भी लड़ता है, उपाध्यक्ष क्या, अगर प्रदेश अध्यक्ष या राष्ट्रीय अध्यक्ष भी अगर इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हैं तो उनको पार्टी में नहीं रखा जा सकता। तो वो तो एक फॉर्मेलिटी है जो पार्टी को करनी पड़ती है।
आप भारतीय जनता पार्टी के एकमात्र ऐसे बागी नेता हैं जिनको मनाने के लिए प्रधानमंत्री को फोन करना पड़ा।
नहीं, उनको फोन, मेरा ख्याल उनको फोन नहीं करना पड़ता अगर पार्टी के लोग यहां भी साजिश नहीं करते। अगर मुझे मोदी जी उनतीस तारीख को विड्रॉल का तीन बजे तक समय था, अगर तीन बजने को पांच मिनट में फोन करते तो मैं मोदी जी को कहता कि मोदी जी आप फोन रखिए, मैं विड्रॉ करके कॉल करता हूं। लेकिन यहां भी मेरे साथ साजिश हुई। मोदी जी ने मुझे कहा कि मुझे आज पता चला है और मेरी अभी पता चला है और मेरी बात उनसे हो रही है तीस तारीख को सुबह बारह बजे के आसपास। तो जब मैं नॉमिनेशन विड्रॉ का समय निकल गया था, अगर और इसमें साजिश ये थी कि अगर मैं उस वक्त रिटायर हो जाता तो मेरा नाम जो बैलेट में रहता, मेरे नाम पे फिर कुछ गलती से वोट पड़ जाते या मेरे समर्थक खुंदक में वोट डाल देते। लेकिन अगर वो डाल देते सौ, दो सौ, चार सौ, पांच सौ वोट रहते तो मेरी सारी जिंदगी के लिए एक कलंक हो जाता कि kripal parmar ने पार्टी से विद्रोह करके इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ा और उसको जो पांच सौ वोट पड़ा था। उसलिए मैंने प्रधानमंत्री से निवेदन किया कि जी कि अगर आप कल मुझे कहते तो कोई दिक्कत नहीं थी।
तो लेकिन प्रधानमंत्री के आग्रह के बावजूद भी आप मैदान में डटे हुए हैं।
मेरे पास कोई चारा कोई नहीं था। मैंने कल भी कहीं पे कहा है कि मुझे इतना मारा गया कि मेरा एहसास खत्म हो गया है। मैं यहां पर एक बात और क्लियर करना चाहता हूं कि जो कल एक कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें कहा कि जी प्रधानमंत्री जी लोगों को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, ये कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने मुझे जो भी कहा वो मेरे और प्रधानमंत्री जी के संबंधों के आधार पर कहा। और मैं ये कहता हूं, कांग्रेस वालों को ये कहता हूं, जो प्रधानमंत्री जी ने मुझे कहा उनको वो कहने का अधिकार है और उन्होंने अधिकार अपने संबंधों के आधार पर अर्जित किया है और मैंने उनको दिया है। मुझे कोई मलाल नहीं कि उन्होंने मुझे क्या कहा है। लेकिन कल मुझे किसी ने पूछा फिर आप चुनाव क्यों लड़ रहे हो, तो मैंने बड़ा क्लियरली कहा था कि जो मोदी जी ने कहा वो मेरे बुजुर्गों का हक था और जो मैं कर रहा हूं वो बाल हठ है।
लेकिन आपने प्रधानमंत्री जी ने जब आपको कॉल किया, आपने उनको कहा आप भगवान हैं, तो आपने भगवान का आदेश भी टाल दिया।
मैं मैं कह तो रहा हूं, भगवान पिता जो है भगवान का रूप होता है, वो उनका बड़ों का हक है। और फिर परिवार में बाल हठ भी तो होता है, बच्चे कभी जिद भी तो करते हैं कि नहीं बहुत हो गया।
यानी तो आप बाल हट कर रहे हैं, फिर आप ये भी कह रहे हैं कि अगर मैं जीत गया तो भाजपा में दोबारा शामिल हो जाऊंगा।
और कहां जाऊंगा इस उम्र में, और कहां जाऊंगा? और मैं जीत रहा हूं, जीत के जाऊंगा तो भाजपा में जाऊंगा। अगर मैंने यहां तक कहा है कि अगर मेरे एक वोट से अगर हंग असेंबली आती है और मेरे एक वोट से कांग्रेस की सरकार बनती होगी तो वो सरकार नहीं बनेगी, मैं भाजपा के साथ रहूंगा।
आपने बहुत बड़ा इल्जाम पार्टी के ऊपर लगाया कि पिछले चुनावों में पार्टी ने ही आपके खिलाफ एक प्रत्याशी उतार दिया, एक बागी था, उसको सपोर्ट किया। क्या सुजानपुर में भी कुछ ऐसा ही हुआ था प्रेम कुमार धूमल को हराने के लिए?
मुझे नहीं पता कि वहां पर बागी था या नहीं था, लेकिन पिछली बार जो एलिमिनेशन की कार्रवाई चल रही थी उसमें बहुत कुछ हुआ था और उसमें वो भी उसका शिकार हुए थे।
ये मानते हैं आप?
नहीं, मेरे को अब ध्यान नहीं कि वहां पर क्या क्या था, लेकिन ऐसा ना कि जो उस वक्त बहुत से लोग थे वो जो पार्टी में बड़ी बड़ी देर से कंट्रीब्यूट कर रहे थे।
चलिए एक बात कांगड़ा की कर लेते हैं। आप ही एकमात्र नाराज नेता नहीं है, बहुत सारे नेता नाराज हैं। कांगड़ा जिला से सरकार बनती है और अब की बार ब्राह्मण समुदाय की अनदेखी हुई है, आप मानते हैं इसको?
ऐसा नहीं, टिकट टिकट आवंटन में पार्टी फैसला करती है, उसके लिए बहुत से स्टेजी से गुजरना पड़ता है। और शांता कुमार जी के बाद और राजेंद्र सुशांत के बाद कांगड़ा में कोई ब्राह्मण चेहरा जो है वो सामने आया नहीं, तो शायद इसलिए पार्टी ने किया होगा। लेकिन मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन इस समुदाय के लोग महसूस कर रहे हैं कि जी हमारे साथ ऐसा हुआ है।
नॉर्मली जब हम किसी के खिलाफ चुनाव के मैदान में होते हैं, जैसे आप पार्टी के प्रत्याशी के खिलाफ चुनाव के मैदान में हैं, तो हम लोग पार्टी की कमजोरियां गिनाते हैं, पार्टी के फेलियर्स गिनाते हैं। आप क्या गिनाएंगे, क्योंकि आप तो पार्टी के संबंध, बिल्कुल टिकट मिलने तक पार्टी के साथ संबंध थे।
नहीं, मैं मैंने तो अभी तो अभी भी पार्टी के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला है, पार्टी की नीतियों के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। मेरे कमरे में प्रधानमंत्री जी का और दीनदयाल उपाध्याय जी का चित्र लगा हुआ है और दीनदयाल उपाध्याय जी ने अपनी पॉलिटिकल डायरी में जो लिखा था कि कोई बुरा प्रत्याशी केवल इसीलिए आपके मत का पाने का दावा नहीं कर सकता कि वो एक अच्छे दल से खड़ा है।
उसको पार्टी ने टिकट देने में पक्षपात किया होगा और अतः इस गलती को सुधारने की जिम्मेवारी मतदाता की है। मैं उनकी इस आदर्श वाक्य को लेके ही लोगों के बीच में जा रहा हूं और जो प्रत्याशी है वही भाजपा को डुबोने के लिए काफी है। मुझे भाजपा को लिए कुछ बोलने की जरूरत नहीं है।
प्रधानमंत्री कांगड़ा आ रहे हैं, बड़ी रैली को संबोधित करेंगे और एक बार फिर अगर कुछ ऐसी कोशिश होती है तो मान जाएंगे आप?
नहीं, देखो ऐसा है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी से मेरे पिछले 25-30 साल से संबंध हैं और शायद पीएमओ में 10-15 नाम होंगे जिनको वो फर्स्ट नाम से बुलाते हैं, लेकिन जहां की जो पार्टी है हमारी, पिछले पांच सालों में प्रधानमंत्री जी मेरे ख्याल 8-9 बार या जितनी बार भी हिमाचल में आए हैं, उन्होंने मुझे और प्रधानमंत्री जी को आमने सामने नहीं होने दिया। एक भी कार्यक्रम में मैं किसी रिसेप्शन टीम में नहीं हूं। जो पहला उनका प्रवास था कांगड़ा का, वो धर्मशाला में था, जो ये सरकार बनने के बाद जो पहला कार्यक्रम था, ये शायद हिमाचल सरकार के एक साल पूरे होने का काम वो था। तो मैं उस वक्त पार्टी का जनरल सेक्रेटरी था, कांगड़ा पार्लियामेंट्री का मैं इंचार्ज था। उसके नाते मुझे उस मंच पे होना चाहिए था, उस मंच पे मुझे उस मंच को मैंने कंडक्ट करना था। अभी जो मंडी में कार्यक्रम हुआ, वहां के जो प्रभारी और जनरल सेक्रेटरी हैं राकेश जम्वाल जी, उन्होंने उसको एड्रेस किया, लेकिन मुझे मोदी जी के सामने नहीं आने देना है, इसलिए उन्होंने उस कार्यक्रम को ये कह के मुझे मंच से उतार दिया कि ये कार्यक्रम सरकारी है और वहां पे एक सरकारी अफसर से उसको कंडक्ट करवाया गया। तो पिछले जितने भी हुए हैं उन्होंने मोदी जी के पास भी नहीं फटकने दिया, तो अब वो जाने देंगे, मुझे ऐसा लगता नहीं है कि ऐसा कुछ होगा।
ये कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री के साथ जो आपकी नजदीकियां थी कुछ लोगों को रास नहीं आ रही थी।
मुझे भी ऐसा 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 ही लगता है कि बाकी तो कुछ और 2017 के बाद तो कुछ और नहीं बदला। यही बात बदली कि 2017 में मुझे प्रधानमंत्री जी के इंटरवेंशन के कारण टिकट मिला था। तो अगर मैं खुल के कहूं तो मुझे लगता है कि वो डर गए और डर, उसी डर ने मुझे मार डाला।
शुक्रिया सर, आपने समय दिया।
धन्यवाद।
हम kripal parmar से बात कर रहे थे, वो एक मामूली बागी नहीं है, सुपर बागी इनको हम कह सकते हैं। प्रधानमंत्री को वो भगवान भी मानते हैं, लेकिन उनका कहना भी नहीं मानते। वो कह रहे हैं उनका बाल हठ है, वो अगर चुनाव जीत गए तो वापस भाजपा में लौटेंगे, लौटेंगे या नहीं ये यहाँ के मतदाता 12 नवंबर को तय करेंगे। कैमरा पर्सन अमन गुप्ता के साथ मंजीत सहगल, ज्वाली, कांगड़ा, Aaj Tak.